Hello everyone, welcome back to literature people. मैं मधु पांडे। ये चैनल पे मैं literature रिलेटेड वीडियोस डालती हूँ। जो टफ टॉपिक्स होते हैं उनको इजी एक्सप्लेन करती हूँ। अगर ऐसे कंटेंट में इंटरेस्ट है तो चैनल subscribe कर लो और बेल आइकन प्रेस कर लो। आज का टॉपिक है the role, motivation and attitude in secondlanguage learning. ये द aspectsoflanguage का पार्ट है, ये उसका वीडियो है, ये secondlanguage का वीडियो है, langauge इन यूज़ में, ठीक है। aspectsoflanguage में ये टॉपिक आता है। secondlanguage क्या होता है? अभी सपोज़ कोई इंडियन है, कोई किसी स्टेट का, अभी सपोज़ मेरी जो फर्स्ट लैंग्वेज है वो हिंदी है। अब मैंने मेरे स्कूल में इंग्लिश सीखी तो वो हो गई मेरी secondlanguage. और मैं कहीं और जाती हूँ, मैं वहाँ की लैंग्वेज सीखती हूँ तो वो हो जाएगी मेरी थर्ड लैंग्वेज। अभी जैसे कि मेरी जो मदर टंग है वो हिंदी है, मैंने लैंग्वेज सीखी इंग्लिश है। थर्ड, मैं महाराष्ट्र में रहती हूँ तो मैं मराठी भी जानती हूँ। फोर्थ, अगर मुझे किसी लैंग्वेज में इंटरेस्ट है मैंने वो सीखी। अभी मुझे कोरियन लैंग्वेज में इंटरेस्ट था, मैंने वो सीखी, अच्छे से नहीं आती फिर भी, तो मेरी फोर्थ लैंग्वेज हो गई। अभी मैं थोड़ा रशियन लैंग्वेज पे ध्यान दे रही हूँ तो मेरी फिफ्थ हो गई। मतलब ऐसे मैं जितनी लैंग्वेज सीखती जाऊँगी वो ऐसे अलग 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 लैंग्वेज होती जाएगी। अभी हम लोग secondlanguage learning पे देख रहे हैं, तो ये मेजरली इंग्लिश के लिए हो सकता है, कोई भी लैंग्वेज के लिए हो सकता है, किसी भी कंट्री के हिसाब से हो सकता है। ये मैं इंडिया के हिसाब से बता रही हूँ। पहले हम लोग देखते हैं कि secondlanguage learning में रोल क्या होता है। इससे रिलेटेड मैंने कई वीडियोस बनाई है, aspectsoflanguage में भी मिल जाएगा और लैंग्वेज प्लानिंग में भी कई वीडियोस हैं। तो पहला है रोल। कम्युनिकेटिव रोल ये होता है कि अभी जैसे कोई इंडियन प्रोफेशनल वर्कर है, ठीक है, जो मल्टीनेशनल कंपनी में काम करता है, वो इंग्लिश लैंग्वेज को प्रायोरिटी देगा, बिकॉज जब उसको मल्टीनेशनल लोगों से बात करनी होगी तो ज़्यादातर ये लैंग्वेज इंग्लिश चलती है, तो ऐसा इंसान इंग्लिश पे ध्यान देगा। दूसरा रोल है एकेडमिक रोल। इसमें जो लोग होते हैं, अभी जो भी ज़्यादातर जो टैक्स वगैरह रहते हैं वो इंग्लिश में रहते हैं। जो जिन्होंने इंग्लिश मीडियम में पढ़ा रहेगा, अभी जैसे मैंने पढ़ा था उसमें सारे ही जो टेक्स्ट रहते हैं हमारे इंग्लिश में ही रहते हैं, सिर्फ एक सब्जेक्ट होता है हिंदी का। पर जब ऐसे आगे हायर एजुकेशन होती जाती है, ज़्यादातर सारे टेक्स्ट वो इंग्लिश में होते हैं, तो हमें इसलिए इंग्लिश आना ज़रूरी होता है, जिससे हम हायर एजुकेशन अच्छे से अचीव कर सकते हैं। ये हमारा वन ऑफ द रोल्स हैं कि हम लोग क्यों secondlanguage एज एन इंग्लिश लेना चाहते हैं। फिर थर्ड रोल है कल्चरल रोल। अभी जैसे कोई वेस्टर्न literature में इंटरेस्टेड है, सिनेमा में इंटरेस्टेड है, अभी जैसे बहुत लोग टीवी देखते हैं, जैसे मैं ही नेटफ्लिक्स वगैरह बहुत देखती हूँ, तो उसके जो टीवी शोज़ होते हैं वो इंग्लिश होते हैं। अभी जैसे हम literature वाले हैं तो हमारा जो literature है, जैसे कि हम लोग को कोई ये पढ़ना पसंद है, इंग्लिश literature पसंद है, और हम लोग literature इंग्लिश literature के स्टूडेंट हैं इसलिए यहाँ पे हैं।
तो अभी जैसे हमें प्राइड एंड प्रेजुडिस पढ़ना बहुत अच्छा लगता है, ऐसे और भी literature वाली चीज़ें पढ़नी अच्छी लगती है। तो ये हम लोग जो पढ़ते हैं ये एज इन कल्चरल रोल में आता है। फिर फोर्थ हो जाता है कम्युनिटी रोल। अभी जैसे कि कोई दूसरी स्टेट में रहता है, अभी जैसे साउथ के जो स्टेट होते हैं, जैसे तमिलनाडु वगैरह हो गया, वहाँ पे जो लोग गए, अभी कोई जो तमिल language होती है वो हर किसी को नहीं आती, बट इंग्लिश language सबको आती है। हिंदी नहीं आती लोगों को, बट इंग्लिश आती है। तो ये हो गया कम्युनिटी रोल। अब है फैमिली रोल। अभी जैसे कोई दूसरी language है जो स्टेट की language है, अभी जैसे वही कोई तमिल में गया, तमिलनाडु में गया, तो उसने तमिल सीख ली चीज़ों को और अच्छे से कनेक्ट करने के लिए, ऐसा। अब जो दूसरी चीज़ होती है, इफ़ेक्ट करती है language को सीखने में, वो है motivation. पहला motivation intrinsic motivation. Intrinsic meaning होता है आंतरिक। अभी जैसे कोई इंडियन स्टूडेंट है, वो secondlanguage सीखना चाहता है फ्रेंच या फिर स्पेनिश। ये जो हो सकता है कि हमारे पर्सनल इंटरेस्ट की वजह से होता है, हमें कल्चर या literature के वजह से होता है। अभी जैसे किसी को, अभी जैसे बहुत लोगों को के पॉप बहुत पसंद है, के drama बहुत पसंद है, तो इसलिए लोग कोरियन language सीख लेते हैं out of the fun, literature जानना है, समझने के लिए और अच्छे से। अभी दूसरा होता है एक्सट्रिंसिक motivation. अभी ये हमारा इंटरनल फैक्टर नहीं है, ये हमारा एक्सटर्नल फैक्टर है। अभी जैसे अगर कोई चीज़ हमें कहीं और जॉब मिल रही है, कोई टेक्नोलॉजी ज़्यादा बढ़ रही है, हमें दूसरी कंट्री में जाके काम करना पड़ रहा है, जो जॉब मिल रही है वहाँ की language सीखनी पड़ रही है। अब जैसे किसी को चाइनीज़ सीखनी पड़ रही है, मैरिडियन चाइनीज़, क्योंकि वो साइड में जॉब मिल गई है और उसकी जो एरिया में जो काम वगैरह काफ़ी बढ़ रहा है, तो जब लोग ऐसे language सीखते हैं तो ये हो जाता है हमारा एक्सटर्नल फैक्टर। फिर थर्ड motivation है इंस्ट्रूमेंटल motivation. अभी जैसे किसी को अपना बिज़नेस बढ़ाना है, ओवरसीज़ करना है, बढ़ाना है कि जैसे अभी मेरा कोई एक बिज़नेस है यहाँ पे, अभी सपोज़ मेरा कोई बिज़नेस है यहाँ पे और मुझे ये पता है कि वो बिज़नेस जर्मनी में भी बहुत अच्छा चलेगा, तो मुझे जर्मनी में एक ब्रांच अपनी खोलनी है, तो उसके लिए मुझे अगर जर्मन आती रहेगी तो बहुत अच्छा रहेगा। Social motivation, next motivation social motivation. अभी जैसे बहुत लोगों को कोरियन अच्छी लगती है, मतलब बहुत लोग के drama के पॉप देखते हैं, एनिम देखते हैं जो जापानीज़ होती है, तो इन सब चीज़ों से भी लोग इन्फ्लुएंस होके language सीख लेते हैं। अभी एनिम वगैरह तो कितना चलता है, कितना टीनेजर्स या सब लोग देखते हैं, मैं भी कभी-कभी एनिम देख लेती हूँ। तो बहुत लोगों को ऐसे इंटरेस्ट आके भी लोग language सीख लेते हैं।
नेक्स्ट motivation है ग्लोबलाइजेशन motivation. अभी जैसे कोई आईटी सेक्टर में है, वही चीज़ है कि अगर हम लोग कहीं बाहर अपना बिजनेस बढ़ाना चाहते हैं, अपनी जॉब अपॉर्चुनिटी बढ़ाना चाहते हैं, तो हम लोग वैसे लैंग्वेजेस पे ध्यान देते हैं जो इंटरनेशनल लैंग्वेजेस होती है, जो वहाँ पे दूसरी कंट्रीज़ में जहाँ वो ज़्यादा अच्छे से है, तो हम लोग वहाँ पे ट्राई करते हैं ना जॉब। बहुत लोग बोलते हैं गल्फ़ में जॉब करते हैं, तो वो लोग वैसा ढूंढते हैं, तो फिर वो लोग वैसे लैंग्वेज सीखने की कोशिश करते हैं। अब है attitude. अब attitude क्या है? फर्स्ट हो गया हमारा रोल, सेकंड हो गया motivation, अब थर्ड है attitude. Attitude क्या होता है secondlanguagelearning के लिए? अब जैसे वही बात हो गई कि इंडियन कोई इमिग्रेंट है, वो यूनाइटेड स्टेट गया है और वो इंसान पॉजिटिव attitude रख रहा है चीज़ों को सीखने के लिए, हाँ हाँ मुझे अच्छी जॉब मिल जाएगी, अच्छा मेरे चीज़ें बढ़ जाएंगी, मेरे को काफ़ी एक अपॉर्चुनिटी मिल गई है, मैं इंग्लिश लैंग्वेज अच्छे से सीखूंगा, ईजी है, सीख लेंगे, उसमें क्या। दूसरा है कल्चरल ओपननेस attitude. अभी कोई ट्रैवलर है, इंडियन ट्रैवलर है, वो साउथ ईस्ट एशिया में जा रहा है और वहाँ पे घूम रहा है, ट्रैवल कर रहा है, तो वो सोचता है कि थोड़ी सी मुझे भी लैंग्वेज आती रहेगी तो बहुत अच्छा रहेगा, तो इसलिए इससे क्या होगा, मैं दूसरे कल्चर को समझ पाऊँगा। सबसे बड़ी बात रहेगी कि वो अच्छे से घूम पाएगा, वरना पता भी नहीं उसको चलेगा कि कहाँ जा रहा है। थर्ड है पॉजिटिव attitude. ये जो थोड़ा मैच करता है प्रिजर्वेंस attitude से। क्या होता है कि वही है, अगर हम किसी भी लैंग्वेज को सीखने के लिए हम लोग पॉजिटिव बिहेवियर रखेंगे, हमें मज़ा आएगा सीखने में, तो हम लोग उसको और अच्छे से सीखेंगे और उससे क्या होगा कि हम लोग अपनी ही जो चीज़ें हमारी जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं जॉब के लिए या लाइफ में कुछ अच्छा करने के लिए, वो बढ़ जाएंगी। निगेटिव attitude. अभी क्या होता है कि कोई भी भाषा है वो बहुत टफ हो रही है कि भाई नहीं सीखा जा रहा है, तो ये निगेटिव attitude भी रहता है लोगों में, जिसमें ग्रामर में कॉम्प्लेक्सिटीज़ बहुत हो रही है, प्रोनाउंसिएशन नहीं हो रहा है। कल्चरल attitude, अब यही है, इसमें भी वही सेम चीज़ है कि प्रिजर्विंग, जो हमारा जो कल्चर प्रिजर्व करना है, दूसरे कल्चर को अच्छे से समझना, इसके लिए हम लोग जो कल्चरल attitude अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो मैं ये वीडियो यहीं पे एंड करती हूँ। कुछ डाउट रहेगा तो कमेंट कर सकते हो। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दो। चैनल पर फर्स्ट टाइम हो, वीडियो अच्छा लगा है, लगा है कि कुछ डिफरेंस बन सकता है इस वीडियो से आप लोगों के स्टडीज़ पे, तो चैनल subscribe कर लो और बेल आइकन प्रेस कर लो। और अगर नॉवल पढ़ने में इंटरेस्टेड हो, मेरी एक नॉवल है, ये इंस्पिरेशनल है, रोमांस है, के पॉप है, ये जो है हर जगह अवेलेबल है, गूगल बुक्स पे भी है और बहुत इजी प्राइसेस में है, हर जगह इसके सैम्पल अवेलेबल है। देखो, अच्छे लगे तो ले लो। Thanks for watching, see you next time, bye bye.